जो आपके लक्षे की तरफ ले जाए बाकी सारे सपने भूल जाओ फिर आप देखोगे कि उस महाल लक्षे को अपने सामने पूरा होते हुए आप देखोगे मनुष्य के संकल्प से बड़ा कोई लक्षे नहीं होता तो हमें भी एक लक्ष दिया मानने परधान मंतरी जीने व यह विक्सित भारत का लक्षे दिया है राश को विकास की उंचाईयों पर ले जाने का खोए हुए भैवब को वापिस दिलाने का भारत वासियों को आतम विश्वास के चरम शिकर पर ले जाने का आईए उस विश्वास को जीतें भारत को चरम सीमा पर ले जाएं नया भार की बुलंद तस्वीर दिखती है जब हम दस्वे नंबर की अर्थ विवस्त्या से अब दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थ विवस्ता बन जाते हैं लेकिन तीन महीने बाद तीन महीने बाद मोदी जी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे और जब तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे तो हम दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थ शक्ती बन जाएंगे और अगले तीन सालों में अगले तीन सालों में नासिक में भी कुम आएगा एक और हम नासिक का कुम बनाएंगे दूसरी तरफ दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थ विवस्ता बन जाएंगे मेरे युवा साथियो एक समय दस साल पहले ऐसा था 2G घोटाला सुनने को मिलता था आज आत्म निर्बा भारत का अपना 5G का नेटवर्क दुनिया में सबसे बड़ा बन गया है उस समय कॉमन वेल्ज खेल का घोटाला सुनने को मिलता था आज भारत के खिलाडी 100 मैडल जीत करेशियन गेम्स में आते हैं और हम जल्दी अलम्पिक्स का आयोजन भी करने वाले है उस समय अंत्रिक्ष घोटाला सुनने को मिलता था आज भारत अंत्रिक्ष मेंने आयाम स्तापित करता है चंदर्यान मिशन की सबलता दुनिया का इकलोता देश भारत दक्षिंद्रूब में तरंगा जंडा लहराता है शिवशक्ती पॉइंट पर उस समय डिफेंस को डालो की गूँज थी आज आत्म निर्वा भारत में एक लाख क्रोड की डिफेंस प्रडक्षन के नई रिकॉर्ड बनाए है उस समय कोल स्कैम था आज हमने स्टील और पावर के उतपादन में नई रिकॉर्ड बनाए है यहीने मेरे भाई और वेनो आज भारत नूतन और पुरातन को एक साथ लेकर चल रहा है तो मोदी जी के नितरतम में लेकर चल रहा है आज विरासत भी और विकास भी है दिव्य और भव्य सोमना धाम काशी विश्वना धाम केदार ना धाम महा कालोग धाम और अब आयोध्या धाम में भव्याराम मंदिर का निर्मान भी पुरा होगा विवासातियों स्वामी विवेका नंजी ने कहा था कि स्वस्थ शरीर्थ में ही स्वस्थ मस्तिश्क निवास करता है तो गीता को अगर हिर्दे से समझना है तो पहले फुटबॉल खेलो माश पेशियों को मजबूत करो मोदी जी भी वही कहते हैं खेलो इंडिया, फिट इंडिया, ड्रग्स फ्री इंडिया फिट इंडिया ये मतलब फिटनेस का डोज, आधा गेंटा रोज और नशा मुक्त भारत का भी संदेश दिया है एक अंतिम बात करके मैं अपनी वानी को विराम देना चाहता हूँ मेरे साथियों आजकल कुछ लोग जातिवाद और ख्षेतरवाद का जहर घोल रहे हैं मैं आपसे इतना ही कहूँगा कंदों से उची छाती नहीं होती देश से बड़ी कोई जाती नहीं होती दिया ही नहीं बचातो बाती क्या करोगे देश ही नहीं बचातो जाती क्या करोगे अरे पहले देश को तोडने वाले थे आज जोडने वाले हैं चाहे काशी तमिल संगमम हो, सुराष्ट तमिल संगमम हो, एक भारत श्रेष्ट भारत हो, पहले तोड़ने की संस्कृती थी, आज जोड़ने की संस्कृती है इसलिए हमें जाती धर्म संपरदाय से उपर उठकर एक लक्षे विक्सित भारत के लिए हम सब को जुट जाना है अपने आपको खपा देना है यही हमारा वीर सवरकर और स्वामी वेकरन जी को सची शरदांजली होगी क्योंकि हौंसलों के तरकष में कोशिशों का वो तीर जिंदा रखो हार जाओ चाहे सब कुछ मगर फिर से जीतने की उमीद को जिंदा रखो एक बार फिर इस शांदार कारिक्रम के लिए आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद आयोजकों का बहुत शांदार कारिक्रम किया है और अगर आप विक्सित भारत बनाने के लिए तैयार हैं तैयार हैं के नहीं 25 साल देने के लिए तैयार हैं तो मेरे साथ बोले भारात मता की, भारत मता की, भारत मता की, one day, one day, one day.